राष्ट्रीय आय सह Megha Chhatravriti Pariksha यानी nmms exam की तैयारी कर रहे सभी छात्रों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं श्रवण कुमार सागर और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Yogita online classes. आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर के हैं nmms exam का ऑफिशियल मॉडल पेपर। जी हाँ, nmms exam का ऑफिशियल मॉडल पेपर जारी हो चुका है और सेम टू सेम ऐसा ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो अगर आप इससे तैयारी कर लेते हैं तो आप निश्चित रूप से पास हो जाएंगे, क्योंकि ऐसा ही सेम टू सेम क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो चलिए फटाफट करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो जैसा कि आप जानते हैं इसमें 180 क्वेश्चन पूछा जाता है और आपको 3 घंटे का समय मिलता है। तो यहाँ पे दो पार्ट में इसका एग्जाम होता है, मैट और सेट। तो आज की इस वीडियो में हम आपको मैट में जो 90 क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसके बारे में बताएंगे और नेक्स्ट वीडियो में सेट पेपर के बारे में भी बताएंगे। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए आपको क्वेश्चन पेपर में सेम टू सेम इस तरह से रोल नंबर भरने के लिए रहेगा, यहाँ पे ओएमआर सीट का सीरियल नंबर भरने के लिए रहेगा, यहाँ पे परीक्षा केंद्र। तो क्वेश्चन में इस तरह से अभ्यर्थी का नाम ये सब आप भर सकते हैं, अभ्यर्थी का हस्ताक्षर, और आपको टोटल 180 प्रश्न रहते हैं, 3 घंटा का समय मिलता है। तो दो पार्ट में एग्जाम होता है, तो नब्बे नब्बे क्वेश्चन रहेंगे और 90 मिनट का भी समय मिलेगा। चलिए कुछ निर्देश दिया रहता है जिसको आप अभी समझ लेते हैं तो बेहतर रहेगा। तो यहाँ पे देखिए कि लिखा है कि ओएमआर सीट पे आपका एग्ज़ाम होता है, तो केवल काले बॉल पॉइंट से ही आपको रंगना होता है, ठीक है। तो आपको जो एग्ज़ाम में जाएंगे तो काला पेन लेकर के जाएंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे स्पष्ट निर्देश है कि काला बॉल पॉइंट से ही आप रंग सकते हैं, ठीक है। इस तरह से गोल करने के लिए जो रहता है तो उसमें काला से करना है। दूसरा यहाँ पे देखिए कि कोई ऋणात्मक अंक नहीं है, मतलब कि अगर कोई क्वेश्चन आपका गलत रंग देते हैं तो उस पर आपका मार्क नहीं कटता है। तो इसलिए आपको कोशिश करना है कि 90 में 90 बनाना है। अगर किसी का जवाब नहीं भी आता है तो भी उसमें कोई ना कोई ऑप्शन को चुन लेना है, ताकि क्योंकि अगर वह सही भी हो सकता है अगर कुछ बनाए रहेंगे तो, लेकिन गलत होता है तो नंबर नहीं कटेगा, तो सभी बना देना है। कुछ विद्यार्थी छोड़ देते हैं कुछ क्वेश्चन, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे देखिए काले बॉल पॉइंट का ही इस्तेमाल करना बता चुके हैं, और इसमें दिया गया है कि इसको भरते समय जो है ना सावधानी रखना है। ओएमआर सीट को भरते समय थोड़ा इधर उधर नहीं जाना चाहिए और इसको सही से आप भर लीजिएगा। अगर आप गलत भरते हैं तो फिर आपका चेक नहीं हो पाएगा। और इसके बाद यह भी सुनिश्चित कर लें कि प्रश्न पुस्तिका क्रमांक और उत्तर पत्रक क्रमांक एक ही है, तो यहाँ पे दोनों में मिला लेना है कि दोनों में एक ही है कि नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन में क्या सब है। चलिए रफ के लिए आपको क्वेश्चन पेपर पे ही जगह मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं मेंटल एबिलिटी टेस्ट यानी मैट पेपर, जिसमें 90 क्वेश्चन होता है रीजनिंग का, जिसको हिंदी में बौद्धिक योग्यता परीक्षण भी बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे एक साइड अंग्रेजी में दिया रहता है और एक साइड हिंदी में दिया रहता है। तो अगर इस तरह से देखिए कि हम इसको क्या करते हैं, हिंदी में ही दिखा देते हैं।
तो चलिए इसको बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको स्पष्ट दिखाई दे। यहाँ में सेम टू सेम आपको इसी टाइप से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे बहुत सारे छात्र क्या करेंगे, इसको रट लेंगे, रटने से नहीं होगा। एग्जाम में थोड़ा सा क्या करता है, क्योंकि ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर कोई नहीं आपको बता सकता है, क्योंकि यह जो है कंपटीशन का एग्ज़ाम है, इसलिए आपको मॉडल पेपर से ही तैयारी करना होगा। क्योंकि देखिए जैसा ये क्वेश्चन है तो आपको एग्ज़ाम में सेम टू सेम यही संख्या देखने को नहीं मिलेगा। क्वेश्चन तो सेम यही पूछेगा, लेकिन इसमें संख्या जो है ये चेंज रहेगा। ग्यारह की जगह यहाँ हो सकता है दस हो, यहाँ हो सकता है आठ हो, यहाँ सात हो, छः हो, इस तरह से संख्या चेंज होगा, लेकिन बनाने का तरीका वही होगा। तो अगर आप इससे तैयारी करते हैं तो निश्चित रूप से आप पास कर जाएंगे, क्योंकि इसमें सभी टाइप के रीजनिंग हम बताने वाले हैं कि इसको कैसे सॉल्व करना है। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न संख्या एक से तीन तक में कैसे यहाँ पे एक क्रम में दिया गया है, तो नेक्स्ट यहाँ पे अगला क्या आएगा ये हमें निकालना है। तो चलिए इसको निकालते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ग्यारह है, आठ है, सोलह है, बारह है, छत्तीस है, इकतीस है। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए ये संख्या जो होता है एक निश्चित क्रम में होता है, तो कौन से क्रम में ये हमें पता लगाना है। तो देखिए ग्यारह से आठ कैसे होगा, यहाँ पे तीन घटा देंगे तो हो जाएगा। आठ से सोलह कैसे होगा, दो से गुना करके। फिर सोलह से बारह कैसे होगा, तो चार घटा करके। बारह से छत्तीस कैसे होगा, तीन से गुना करने पे। फिर छत्तीस इकतीस कैसे होगा, पाँच घटाने पर। तो ठीक उसी तरह से देखिए पहले दो से गुना किया, फिर तीन से गुना किया, अब इस बार हम लोग किससे गुना करेंगे, चार से। तो इकतीस में अगर हम लोग चार से गुना कर देते हैं तो ये हो जाएगा एक सौ चौबीस। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ चौबीस। तो इस तरह से देखिए इसका आंसर निकल गया। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ चार है, दस है, बाईस है, छियालीस है। तो इसी तरह से इसको भी हम लोग बना के देखते हैं। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में डिफरेंस से ज़्यादा सवाल बनता है, तो यहाँ पे ध्यान देना। चार से दस कैसे होगा, प्लस छः किया। दस से बाईस तो प्लस बारह किया। बाईस से छियालीस कैसे होगा, तो ये प्लस चौबीस किया। तो इसी तरह से देखिए छः बारह चौबीस, तो अब कितना प्लस करेंगे, अड़तालीस प्लस करेंगे, किसमें, छियालीस में। तो छियालीस में अगर अड़तालीस को प्लस कर देते हैं तो कितना हो जाता है, चौरानवे। इसका भी आंसर निकल गया। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अट्ठाईस है तेईस है, तो यहाँ अट्ठाईस से तेईस कैसे होगा, माइनस पाँच, तेईस से उन्नीस माइनस चार, माइनस तीन, सोलह से चौदह माइनस दो, माइनस एक, अब क्या होना चाहिए, माइनस जीरो। तो यानी कि कितना आंसर हो जाएगा, तेरह ही आंसर इसका रह जाएगा।
अब यहाँ इस प्रश्न को देखिए, यदि x का अर्थ प्लस y का अर्थ माइनस z का अर्थ डिवाइड और p का अर्थ गुना माना जाए तो इस संख्या का मान क्या होगा। तो इसको सॉल्व कीजिए, देखिए क्या आता है। यहाँ दस है, यहाँ p के लिए देखिए क्या लिखा गया, p का अर्थ क्या है, गुना, तो यहाँ गुना देते हैं। गुना किससे करना है, दो से। फिर देखिए x का अर्थ क्या था, प्लस, फिर फाइव, y का अर्थ देख लेते हैं इसमें से क्या दिया है, y का अर्थ है घटाओ, फिर है फाइव, फिर है z, z का मान क्या दिया यहाँ पे, z का अर्थ है भाग, भाग, और फिर है फाइव। तो इसको सॉल्व कीजिए, ये हो गया, कितना हो जाएगा यहाँ दस और दो, दस और दो को गुना करते हैं तो हो जाता है बीस प्लस है पाँच, यहाँ पे माइनस पाँच से पाँच में भाग देंगे तो एक हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको अगर सॉल्व करते हैं बीस पाँच पच्चीस में से एक घटा देते हैं, क्या निकल जाता है हमारा चौबीस, तो चौबीस इसका हो जाएगा सही आंसर। तो इस तरह से इसको बना सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। सूर्योदय के बाद उत्तर की ओर मुख करके खड़े किसी व्यक्ति की छाया किस ओर बनेगी। तो अगर कोई आदमी उत्तर की ओर खड़ा है तो उत्तर की ओर खड़ा है तो उसका छाया किधर बनेगा, क्योंकि अभी सूर्योदय के बाद तो पूरब के दिशा से आ रहा है धूप, तो इसका छाया किधर बन जाएगा, दाहिना साइड क्या होता है पूर्व, इधर से छाया आ रहा है तो इसका बाएं ओर क्या बन जाएगा, इसका छाया बन जाएगा। तो आप सोच सकते हैं किधर बनेगा। अगला प्रश्न देखिए, यदि चौवालीस गुना बारह बराबर आठ, अठहत्तर गुना बाईस बराबर चौदह, तो इक्यासी गुना नौ बराबर कितना होगा। ये रीजनिंग है, यहाँ पे गुना करके उतना नहीं होगा, इसमें दिमाग लगाना होगा कि कैसे हुआ। यहाँ चौवालीस और बारह को गुना करेंगे तो आठ कैसे हो सकता है, ये आपको सोचना है। तो देखिए कैसे हो सकता है, यहाँ पे किया क्या है, देखिए चौवालीस में से अगर हम बारह घटा देते हैं तो ये कितना बचता है हमारा, बत्तीस बचता है। और बत्तीस कैसे होगा, तो आठ चौके बत्तीस, ठीक है। इसको देखिए अठहत्तर में से अगर हम बाईस को घटा देते हैं तो ये हमारा बचता है छप्पन, और क्या हो जाएगा चौदह चौके छप्पन। देखिए यह आठ चौके बत्तीस, यह चौदह चौके छप्पन। तो इसी तरह से हम अगला का करेंगे, इक्यासी में से नौ को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा बहत्तर। तो बहत्तर कैसे, यहाँ देखिए चार से गुना करके ये पुराना है तो ये हो गया आठ चौके बत्तीस, चौदह चौके छप्पन, तो अठारह चौके होगा बहत्तर। तो यहाँ यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा अठारह।
यहाँ पूछ रहा है दी गई आकृति में कितने घन है, तो इसमें कितना घन है इसको गिन सकते हैं हम लोग। नीचे में देखें तो नीचे देखिए इसमें कितना घन है, नीचे वाला में तीन इधर से, तीन इधर से और तीन उधर से, तीन उधर से, तो कितना हो जाएगा नौ, नौ हो गया, आ, नीचे वाले में नौ हो गया, फिर इस वाला में जो है नौ पाँच चौदह एक पंद्रह घन हो जाएगा। अगर इसको गिनेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह घन। अगला प्रश्न है संख्या, ये जो संख्या दिया गया इसमें कितने अंकों का स्थान इस संख्या के अंकों को आरोही क्रम में बदलने के बाद एक समान होगा। तो चलिए इसको आरोही क्रम में लिखते हैं। आरोही मतलब क्या होता है, बढ़ते क्रम में। तो अगर बढ़ते क्रम में लिखेंगे सबसे पहले क्या लिखेंगे एक, फिर क्या होगा दो, फिर तीन तो नहीं है इसमें, क्या हो जाएगा चार, उसके बाद पाँच, उसके बाद छः, उसके बाद सात, उसके बाद आठ। देखिए कितना ऐसा संख्या जिसका स्थान नहीं बदला, तो दो देखिए दो दूसरा स्थान पे था, दूसरा स्थान पे ही है, उसके बाद छः देखिए उसी स्थान पे है, आठ भी उसी स्थान पे है, तो ऐसा कितना संख्या मिला तीन, तीन ऐसे संख्या मिले जो जिसका स्थान नहीं बदला। अगला प्रश्न है, पूजा को याद है कि उसकी माँ का जन्मदिन दस सोलह के बाद और बाईस तारीख से पहले है, जबकि उसके भाई को याद है कि उसकी माँ का जन्मदिन, तो इस तरह का सवाल है, इसको कैसे सॉल्व करना है देखिए। इसको क्या याद है सोलह के बाद और बाईस से पहले, तो क्या सब आ जाएगा सत्रह, अठारह हो सकता है, उन्नीस हो सकता है, बीस हो सकता है, इक्कीस भी हो सकता है। चलिए फिर से इसको लिखते हैं, सत्रह हो सकता है क्योंकि सोलह के बाद कर रहा है, अठारह हो सकता है, उन्नीस हो सकता है, बीस हो सकता है और इक्कीस हो सकता है। इसके अनुसार पूजा के अनुसार उसके भाई का कहना है बीस के बाद और पच्चीस से पहले, तो बीस के बाद, तो बीस के बाद इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस। अब देखिए इस, ये दोनों का ये कहना है, तो दोनों में देखिए कौन चीज़ ऐसा है जो दोनों में है, इक्कीस क्या है दोनों में है, तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा इक्कीस, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि यह तारीख दोनों में पड़ता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं किस टाइप का है। दसवां प्रश्न है, यदि तेरह प्लस सात बराबर एक सौ नौ, चौदह प्लस छः, ये भी देखिए कैसे किया है, यहाँ पे जोड़ के तो नहीं हो सकता है, लेकिन कौन सा ऐसा काम किया, दिमाग लगाया कि इतना हो गया, इसको कौन सा कोड यूज किया है। तो चलिए देखते हैं क्या किया इसने। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो ये होता है तेरह गुना सात, तेरह गुना सात, तेरह सत्तर कितना हो जाता है इक्यानवे, और इक्यानवे को इसने क्या किया है थोड़ा घुमा के लिखा, एक बीच में जीरो लगा दिया और नौ को उल्टा, इसको उल्टा दिया है बीच में जीरो लगा करके, इसको भी वही काम किया।
कितना हो जाएगा, चौदह छक्का चौरासी, और चौरासी को देखिए किस तरह से घुमा के लिखा, चार लिख लिया इधर और जीरो आठ, तो बीच में जीरो लगा के उल्टा दिया है। तो वही काम इसको कीजिए, सत्रह पचे पचासी हो जाएगा। अगर इसको उल्टाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, पाँच सौ आठ, जीरो लगा करके। तो ये हो गया ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। देखिए ये सवाल बार बार पूछा जाता है एग्जाम में, घन वाला सवाल। दो सेंटीमीटर भुजा वाले 125 घनों को एक साथ रखकर एक बड़ा घन बनाया जाता है। इसके बाद बड़े घन की प्रत्येक सतह पर लाल रंग किया जाता है। रंग करने के बाद सभी छोटे घनों को अलग कर लिया जाता है। इस आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। इस टाइप के एक क्वेश्चन पूछता है जिसमें आपको पांच क्वेश्चन रहता है और ये हर बार पूछता है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट का कमेंट भी था कि सर इस पे वीडियो बनाइए, ये किस तरह से बनाएंगे ये नहीं आता। तो चलिए आज आप लोग इसको सीख ही लीजिए कि इस टाइप के सवाल को कैसे हल करना। बहुत ही ईजी है, आपको कुछ याद रखना होगा, ट्रिक इसका होता है। तो यहाँ पे पहला सवाल देखते हैं क्या है। पूछ रहा सभी छोटे घनों को एक साथ रखने पर रखने के बाद बड़े बने बड़े घन की प्रत्येक भुजा की किनारे की लंबाई क्या होगी। तो देखिए यहाँ पे क्या कह रहा था, दो सेंटीमीटर भुजा वाला 125 घन को एक साथ रखकर एक बड़ा घन बना दिया। तो मान लेते हैं ये एक घन है, एक घन और 125 घन है टोटल, ठीक है। तो इससे अगर हम दूसरा एक बड़ा घन बनाएंगे तो इस तरह से आ जाएगा ये, ठीक है। चलिए बनाते हैं यहाँ पे। चलिए यहाँ सही से नहीं बन रहा है लेकिन आप समझ सकते हैं। चलिए इस तरह से ये देखिए अब एक बड़ा सा घन बन गया और टोटल इसमें 125 होंगे। इस तरह से सभी साइड में होगा तो 125। तो अब पूछ रहा है इसका बड़ा घन का किनारा का लंबाई कितना होगा। तो एक घन कितना बड़ा था, दो सेंटीमीटर, दो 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 दो, तो कितना हो गया, दस सेंटीमीटर का टोटल हो गया, ठीक है। एक बड़ा घन का किनारा की लंबाई हो गया दस सेंटीमीटर। तो यहाँ से हमको पता चल गया इस तरह से। अब यहाँ से देखिए कुछ इस टाइप के सवाल है। ऐसे कितने छोटे घन होंगे जिनके केवल दो सतह पर लाल रंग होगा। ऐसे कितने छोटे घन होंगे जिनके केवल दो सतह पर लाल रंग होगा। तो इस टाइप के सवाल को आपको कैसे हल करना है देखिए। तो इसका होता है सूत्र एन माइनस वन गुना किनारा की संख्या, किनारों लिख देते हैं किनारा की संख्या चलिए आपको सूत्र याद हो गया, एन माइनस वन गुना किनारा की संख्या जब दो सतह पर पूछेगा तब, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एन माइनस वन, यहाँ एन का मतलब है कटिंग संख्या, तो एन आपको निकालना है। एन कैसे निकालेंगे इसको सीखते हैं। तो एन निकालने के लिए जितना टुकड़ा किया गया है घन का, टोटल इसमें कितना था दिए गए सवाल में 125 टुकड़ा था। तो इसी तरह से किसी सवाल में रहेगा चौंसठ टुकड़ा, किसी में रहेगा 512 टुकड़ा, इस टाइप से इसमें सवाल रहता है। तो इसमें 125 टुकड़ा है, तो इसका क्या करना है, जितना टुकड़ा दिया रहेगा उसका निकालना आपको घनमूल और उसमें से एक माइनस कर लेना है। जितना टुकड़ा दिया रहेगा उसका घनमूल निकाल के उसमें से एक माइनस कर लेते हैं, तो इसको बोलते हैं कटिंग संख्या, एन बराबर। तो यहाँ पे 125 का अगर हम लोग घनमूल निकालेंगे तो होगा पाँच, और पाँच में से एक को घटाएंगे तो चार। तो इस यहाँ पे एन का मान कितना आ गया, चार। तो एन का मान निकालने के लिए आपने सीखा जो दिया रहेगा जितना टुकड़ा में काटेगा तो उसका घनमूल में से एक घटाना होता है, ठीक है। तो एन निकल जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पर ऊपर बनाते हैं, एन कितना निकला चार, घटा हो जाएगा एक, और गुना क्या है किनारा की संख्या। आपको याद होना चाहिए कि घन में कितना किनारा होता है, बारह किनारा होता है, ठीक है। आठ शीर्ष होता है और छः सतह होता है, तो बारह किनारा होता है। तो चार में से एक गया, तीन बच गया, तीन को बारह से गुना करें कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा इसका आंसर। तो इस तरह से इससे सवाल को हल करना है। तो सूत्र याद कर लीजिए, एन माइनस वन और गुना किनारा की संख्या। तो ये हो गया दो सतह वाले के लिए। और एन कैसे निकालेंगे, तो जितना टुकड़ा दिया रहेगा, यहाँ पे देखिए इसका कितना कह रहा है टुकड़ा, एक सौ पच्चीस टुकड़ा कह रहा है ना। इसी तरह से आपको सवाल में हो सकता है चौंसठ दे दे, हो सकता है पाँच सौ बारह दे दे, हो सकता है सत्ताईस दे दे, तो उसका घनमूल निकालिएगा और उसमें से एक घटा लीजिएगा तो एन निकल जाएगा, और फिर सूत्र पे रख देना है। तो बारह हो गया। चलिए अब तेरह नंबर का बनाते हैं। ऐसे कितने छोटे घन होंगे जिनके केवल तीन सतहों पर लाल रंग होगा? तो तीन सतह पर पूछ रहा है, तो ध्यान रखिए ऐसे प्रश्न बहुत ही इजी होते हैं। तो किसी घन के, याद रखना आपको, किसी घन के कितने ही छोटे टुकड़े किया जाए, किसी घन के कितने ही छोटे टुकड़े किया जाए, तीन सतह पर रंगीन होने वाली घनों की संख्या हमेशा आठ होगा, ठीक है। अगर तीन सतह का पूछे तो घन का कितना ही टुकड़ा, चाहे चौंसठ टुकड़ा हो, चाहे पाँच सौ बारह हो, चाहे सत्ताईस हो, कितना भी टुकड़ा कर ले, तो तीन सतह की बात आएगी तो आंसर उसका हमेशा आठ ही आएगा। तो इसको याद ही रखना आपको, तीन सतह वाला में हमेशा आंसर आठ आएगा, कितना भी टुकड़ा हो उससे कोई मतलब नहीं है। चलिए हो गया, अगला देखते हैं।
उसी से संबंधित क्वेश्चन है, ऐसे कितने छोटे घन होंगे जिनकी किसी भी सतह पर लाल रंग नहीं होगा। अब किसी भी सतह पर लाल रंग नहीं होगा मतलब कोई भी सिर्फ लाल रंग से ही रंगा था, तो जिसका कोई सतह रंगीन नहीं हो, सवाल यही पूछ रहा है, ऐसे कितने छोटे घन होंगे जिसका कोई सतह रंगीन नहीं हो। तो इस टाइप के सवाल के लिए सूत्र है एन माइनस वन पर पावर थ्री, ठीक है, ये हो गया इसका सूत्र। तो यहाँ पर एन क्या निकाले थे हम लोग, चार। एन निकालने के लिए बता दिए हैं कैसे निकालना है, तो एन आया था चार, तो यहाँ पे चार में से क्या करेंगे, एक को घटाएंगे और इसका पावर लेंगे तीन। तो यहाँ पे देखिए चार में से एक को घटाते हैं तो तीन और तीन पे पावर तीन, तो कितना हो गया तीन का घन सत्ताईस। तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन ए सत्ताईस। ठीक है, तो इस तरह से आपको निकालना है। अगला सवाल है, ऐसे कितने छोटे घन होंगे जिनके केवल एक सतह पर लाल रंग होगा। जब एक सतह वाला आएगा, दो सतह वाला बता दिए, तीन सतह वाला बता दिए, है ना, और बिना सतह वाला कोई भी सतह रंगीन नहीं होगा ये भी बता दिए। एक सतह वाला का देखिए अब किस तरह से निकालेंगे, तो इसका सूत्र क्या होता है, सिर्फ एक सतह का पूछे तो इसका सूत्र होता है एन माइनस वन का स्क्वायर और यहाँ होता है सतह की संख्या, सतहों की संख्या, एन माइनस वन का स्क्वायर गुना सतहों की संख्या। तो एन कितना निकला था, चार, तो एन पहले निकाल के रखिएगा, जो दिया रहेगा जितना टुकड़ा उसका वर्ग, उसका घनमूल में से एक घटा के निकलता है एन। तो यहाँ पे चार माइनस एक का स्क्वायर हो गया और गुना सतह, सतह कितना होता है छः बता दिए, छः सतह होता है, आठ शीर्ष होता है, बारह किनारा होता है घन में। तो इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा तीन का वर्ग, चार में से गया तीन गुना ऊपर में वर्ग है दो, पावर में दो और गुना है छः, तो यहाँ तीन का वर्ग हो जाएगा तीन तिया नौ और नौ छः का चौवन, तो इसका आंसर हो जाएगा चौवन। तो यहाँ पे कुछ सूत्र बताए जिसको आप लोग अगर लिख के याद कर लेते हैं तो इस टाइप के सवाल आप बना सकते हैं और आपको एग्जाम में ज़रूर ऐसा सवाल आएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, किसी व्यक्ति का जन्म उन्नीस सौ अस्सी के फरवरी महीने के अंतिम दिन हुआ, तो नवंबर दो हज़ार बाईस तक वह कितने जन्मदिन मनाएगा। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। अब सोचने वाली ये बात है कि उन्नीस सौ अस्सी में जन्म हुआ था और उन्नीस सौ अस्सी क्या है, लीप ईयर है, और उसमें भी फरवरी के अंतिम दिन, तो फरवरी के अंतिम दिन हुआ था तो उनतीस तारीख को हुआ होगा क्योंकि लीप वर्ष था, और लीप वर्ष में जिसका उनतीस को हुआ तो लीप वर्ष कितना साल पे आता है, चार साल पे आता है। तो अगला उसका जन्मदिन कब आएगा, उन्नीस सौ अस्सी के बाद चौरासी में आएगा, फिर अट्ठासी में आएगा, फिर बिरानवे में आएगा, फिर छियानवे में आएगा, फिर पूरा 2000 में आएगा, फिर 2004 में आएगा, 2008 में आएगा, फिर 12 में, फिर 16 में, फिर 20 में। तो टोटल कितने हो गए? दस, यानी दस बार वो जन्मदिन मनाएगा सिर्फ, क्योंकि उसका जन्म लीप ईयर में हुआ है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। आठ और नौ बजे के बीच किस समय घड़ी की दोनों सुइयां एक सीधी रेखा में होगी परंतु संपाती नहीं। तो घड़ी है और इसमें यहाँ बारह है, यहाँ छः है, यहाँ तीन है, यहाँ नौ है, एक दो चार पाँच सात आठ दस ग्यारह। चलिए यहाँ पे देखिए घड़ी में क्या आठ और नौ बजे के बीच, तो मान लीजिए आठ बज रहा है तो आठ बजेगा, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, दोनों सुइयां एक सीधे में होना चाहिए। तो इस सुइया इधर आ जाएगा, अगर आठ बजेगा तो इस सुइया इधर रहेगा, तो आठ बज के कितना हो रहा है, दस मिनट, ठीक है। और आठ दस किसमें दिया है सटीक मान, आठ बज के दस मिनट इसमें दिया है, ठीक है। आगे कुछ सेकेंड भी आएगा तो सेकेंड को छोड़ रहे हैं आठ दस, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं। चलिए ये देखिए, निम्नलिखित श्रृंखला का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। देखिए श्रृंखला दिया गया है, इसको हमको ध्यान से देखना है और प्रश्न जो दिया है उसका उत्तर देना है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पूछा है दी गई उपर्युक्त श्रृंखला में ऐसी कितनी संख्याएं हैं जिनमें प्रत्येक के तुरंत बाद एक अक्षर और तुरंत पहले एक प्रतीक भी है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछ रहा है ऐसी कितनी श्रृंखलाएं हैं जिसमें कितनी संख्याएं हैं, ठीक है, कितना संख्या है जिसके प्रत्येक के तुरंत बाद एक अक्षर होना चाहिए और तुरंत पहले एक प्रतीक भी। तो यहाँ पे इस तरह से गिनिएगा तो देखिए यहाँ जैसे पाँच है, संख्या एक मिला पाँच, उसके तुरंत पहले क्या है एक, तुरंत बाद क्या है एक अक्षर है क्यू है, और तुरंत पहले एक प्रतीक क्या है एंड का चिन्ह है, ठीक है, और का चिन्ह है। तो यहाँ पे एक मिल गया। इस टाइप का और भी ढूंढना है और इस टाइप का तो कोई नहीं देख रहे हैं, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, तो इसी तरह से आप इसको आसानी से ढूंढ सकते हैं। फिर दी गई उपर्युक्त श्रृंखला में ऐसे कितने, फिर ये भी उसी टाइप का है, तो इसको भी आप खोजिएगा तो मिल जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, ठीक है, इसमें भी एक ही संख्या ऐसा मिलेगा। अगला प्रश्न देखिए, किसी दंपति के पांच विवाहित पुत्र हैं। दंपति किसको कहते हैं? पति पत्नी को, तो ये हो गया। पांच विवाहित पुत्र है, तो विवाहित मतलब पति पत्नी फिर हो गया, पांच दूनी दस ये हो गया। और प्रत्येक के तीन तीन बच्चे हैं, तो पांच पुत्र है, पांच दिया पंद्रह हो गया। तो कहता है परिवार में कुल कितने सदस्य होंगे, तो कितना हो गया, पंद्रह दस पच्चीस दो सत्ताईस सदस्य हो गए इसके परिवार में। ठीक है, तो इसको निकाल सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, पासा से पूछा गया है और ये आपको जरूर पूछता है एग्जाम में, तो इसको कैसे सॉल्व करना है चलिए बताते हैं आपको। एक पासे के तीन तीन अलग अलग स्थिति नीचे दी गई है, निम्नलिखित प्रश्न के उपर्युक्त उत्तर का चयन करें। तो यहाँ पे देखिए पासा दिया गया है, इसका पूछा गया हमसे। तो इस टाइप का सवाल अगर आपको मिले तो इसमें करना क्या है, यहाँ डी के बारे में पूछा गया, तो देखिए डी इसमें भी है इसमें भी है, तो यहाँ पे तीन दिया है, किसी में चार भी दिया रहेगा, तो हमको सिर्फ दो ही पासा से काम चल जाएगा, दो ही में ध्यान देना है, तो जिसमें मिलेगा। डी के बारे में पूछा तो डी इसमें है इसमें है, तो इसको खोज लेते हैं। अब करना क्या है, इसको घड़ी के सुई के दिशा में घुमाना है, जैसे घड़ी का सुइया घूमता है तो ऐसे घूमता है इधर से इधर, है ना, तो घड़ी जैसे का सुइया जैसे घूमता है उस तरह से घुमाना है। तो देखिए यहाँ पे डी मिला, तो उसके बाद क्या लिखेंगे, सी लिखेंगे और उसके बाद ई लिखेंगे, ऐसे लिख लेना है। फिर इसमें भी यहाँ डी दोनों में था तो डी यहाँ लिखते हैं और उसके बाद घड़ी की सुई की दिशा में एफ लेंगे और इसके बाद बी लेंगे, ले लिए। अब क्या पूछ रहा है, डी के विपरीत दिशा में, तो देखिए यहाँ सी के विपरीत एफ होगा, ई के विपरीत बी होगा, बी का ई होगा, एफ का सी होगा, तो डी का क्या होगा, डी का इसमें दिया नहीं है तो जो इसमें नहीं दिखाई दे रहा वो होगा। तो इसमें क्या नहीं दिखाई दे, A B C D E F तक का लिया है, इसमें ए कहीं नहीं है तो ए इसका हो जाएगा आंसर, और एफ का सी और सी का एफ, तो इसका क्या हो गया, ए हो जाएगा इसके विपरीत में। चलिए अगला देखते हैं, या एफ का पूछा, एफ का क्या आया था, सी आया था, ठीक है, वही सवाल था उसी में से। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, इसको कैसे बना दें, चलिए देखते हैं। यहाँ पे इस तरह से दिया रहेगा, वेन डायग्राम बोलते हैं इसको, इस तरह से दिया रहेगा और यहाँ पर इसमें से सवाल पूछेगा, तो इसको सॉल्व करने का आपको तरीका बता देते हैं। चलिए बड़ा ही रहने देते हैं, आपको दिखाई दे।
इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ कलाकार का है तो यहाँ कलाकार लिख लेते हैं, ठीक है। और इसका जो भी है कलाकार के अंदर में जो भी है, चलिए के लिख देते हैं। और इसके अंदर में क्या है, सी डी ए ई और जी है, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा सी डी ई जी। उसके बाद और भी क्या है, वैज्ञानिक है, साइंटिस्ट। इसके अंदर में देख लीजिए, इस वैज्ञानिक वाला बॉक्स के अंदर में क्या सब है, सी है, बी है और उसके बाद जी है, एफ है, जो भी है लिख लीजिए। उसके बाद अध्यापक यानी टीचर वाला में क्या सब है उसको लिख लेना है, तो ए है, ई है, जी है, एफ है, इस तरह से लिख लीजिएगा। और इसके बाद इसको देख देख करके आपको उत्तर देना है, तो आसानी से आप बता सकते हैं। यहाँ पूछा वे अध्यापक जो वैज्ञानिक नहीं है, पहला सवाल में वे, चलिए यहाँ पे अगर हटाते हैं तो ये दिक्कत हो जाएगा। चलिए इसका आंसर बताते हैं, ऐसे आपको लिख करके तब बनाना है। तो इसका आंसर हो जाएगा तेईस का, चलिए तेईस का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन थ्री। इसी तरह से चौबीस का हो जाएगा ऑप्शन टू, इसको बना लीजिएगा आप लोग। पच्चीस का हो जाएगा ऑप्शन चार और छब्बीस का हो जाएगा ऑप्शन एक। आपको तरीका बता दिए, उस तरह से आप बना सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए सत्ताईस से तीस तक में आपको कुछ सवाल इस टाइप से रहेंगे। ये वेन डायग्राम का ही दूसरा टाइप है, तो यहाँ पे इस तरह से चित्र दिया गया, कौन सा चित्र उपयुक्त होगा वो आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिए सत्ताईस में क्या है, सरसों, गेहूं, आलू, तो इसका कौन सा चित्र बन सकता है। देखिए सरसों अलग चीज़ है, गेहूं, सरसों अलग है, गेहूं अलग चीज़ है और आलू अलग है, तो इस तरह का चित्र बनेगा, ठीक है। तो ये चित्र किस ऑप्शन में है वो हमारा आंसर हो जाएगा, तो ये है ऑप्शन नंबर दो में, ठीक है, तो ये हो जाएगा। फिर देखते हैं लड़का विद्यार्थी खिलाड़ी, लड़का विद्यार्थी हो सकता है, विद्यार्थी खिलाड़ी हो सकता है, तो ये तीनों इस तरह से बन जाएगा चित्र। तो ऐसा चित्र जिसमें होगा वो हमारा क्या हो जाएगा आंसर, तो ऑप्शन नंबर चार में ऐसा है। अगला देखिए बैगन है, खाना है, सब्जी है, तो इसका चित्र कैसे बन सकता है, सब्जी हो, बैगन हो गया, बैगन क्या है सब्जी, इस सबको क्या करते हैं खाते हैं, तो इस तरह का चित्र बन जाएगा। और ये इस तरह का है ऑप्शन नंबर थ्री में।
यहाँ पे चोर, जज, अपराधी, तो चोर क्या हो सकता है, अपराधी हो सकता है, जज इन सबसे बाहर है। तो ऐसा चित्र जिसमें होगा ऑप्शन नंबर एक में है। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। तो काफ़ी लंबा वीडियो हो गया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बच गया है अगले वीडियो में लेकर के आएंगे, तो आप लोग इसको सीख लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।